इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे analog to digital converter, digital to analog converter, basically इनको यूज़ कहाँ करते हैं, ये हैं क्या, करते क्या हैं, है ना, और इनकी एप्लीकेशन। तो एप्लीकेशन भी समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो अब देखो हमें क्या करना है, हमें कोई प्लांट है उसको हमें ऑटोमेशन में डालना है। ऑटोमेशन में डालने का मतलब है ऑटोमेटिक कंट्रोल करना है। ऑटोमेटिक कंट्रोल करने के लिए आपको चाहिए Microprocessor. Microprocessor अकेला काम नहीं करता है, Microprocessor के साथ मेमोरी भी होगी, उसके साथ एसोसिएटेड उसके को प्रोसेसर भी हो सकते हैं, है ना, और बहुत सारी इंटरफेसिंग डिवाइस हो सकते हैं। कहने का मतलब इसको आप कंप्यूटर बोल सकते हो या microcontroller वाला कोई एम्बेडेड सिस्टम बोल सकते हो, इस तरह का। तो बड़ा प्लांट है तो फिर बड़ा चाहिए, तो इस तरह का। तो अभी हमारा छोटा सा प्लांट है, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसको मान सकते हैं कि ये बॉयलर है। बॉयलर में क्या है, वहाँ पर सपोज करो एनटीपीसी का बॉयलर है, है ना। एनटीपीसी का बॉयलर का मतलब है कि वहाँ पर उसको क्या करते हैं, स्टीम में कन्वर्ट करते हैं वाटर को, और उससे फिर क्या है, स्टीम से स्टीम टर्बाइन चलाते हैं। या इसको मान सकते हैं कि ये फर्नेस है। फर्नेस है कहीं माइनिंग में उसको आयरन को रिफाइन कर रहे हैं, है ना, एल्यूमिनियम को रिफाइन कर रहे हैं, तो, तो जो भी मिलता है वो जो नेचुरल फॉर्म में मिलता है वो ऑक्साइड के फॉर्म में मिलते हैं, तो उसको रिफाइन करने के लिए फर्नेस चाहिए, है ना। तो इस तरह का तो फर्नेस मान सकते हैं। तो यहाँ पर कोई temperature सेंसर लगा हो सकता है या pressure सेंसर हो सकता है। तो pressure सेंसर बॉयलर के pressure को सेंस करने के लिए, और फिर उसके बाद उसको कंट्रोल करना है। तो pressure कोई मेंटेन करना है हमको, है ना। तो मेंटेन करने के लिए क्या करना है, उसको अगर वो कुछ लिमिट से ज़्यादा होता है तो Microprocessor के पास जाएगा सिग्नल, और Microprocessor क्या करेगा, तो वहाँ पर जो भी फ्यूल है उसकी क्वांटिटी कम कर देगा। अगर जो लेवल होना चाहिए pressure का, अगर उससे कम है तो फिर वापस Microprocessor के पास जाएगा सिग्नल, Microprocessor क्या करेगा, उसको जो फ्यूल क्वांटिटी है वो इंक्रीज़ करा देगा। तो इस तरह का, सॉरी। अब आगे चलते हैं। अगर temperature सेंसर है तो सेम केस temperature फर्नेस में भी है, एक temperature मेंटेन करके रखना है। मेंटेन करके रखना है तो उसके लिए यहाँ पर फ्यूल की कंटिन्यूस सप्लाई चाहिए। अगर temperature उस सर्टेन पॉइंट से जो भी हमारा डिजायर्ड है, हमने temperature रखा है कि इतना होना चाहिए, है ना, अगर उससे कम है तो फ्यूल की क्वांटिटी बढ़ाएगा, अगर उससे ज़्यादा है तो क्या करेगा, फ्यूल की क्वांटिटी को घटाएगा। तो अब ये किस तरह काम करता है उसको समझ लो। तो जो भी हमारे सेंसर हैं वो फिजिक जो एक तरह से जो physical quantity को सेंस करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर pressure सेंसर है या temperature सेंसर है, हमने यहाँ पर कुछ लगाया हुआ है, तो वो क्या करेगा, उसको सेंस करेगा और एक मैकेनिकल फॉर्म में उसका आउटपुट देगा, ठीक है। तो मैकेनिकल फॉर्म में भी हो सकता है, हो सकता है कि वो इलेक्ट्रिकल फॉर्म में भी हो, मतलब कैपेसिटर चेंज कर दे, उसका कैपेसिटेंस चेंज कर दे, इंडक्टेंस चेंज कर दे, रेसिस्टेंस चेंज कर दे temperature इंक्रीज होने से, है ना। तो अगर कैपेसिटेंस चेंज कर रहा है या इंडक्टेंस या रेसिस्टेंस चेंज कर रहा है तो डायरेक्टली उसको इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है जी। अगर कुछ मैकेनिकल आउटपुट में आ रहा है तो उसके बाद फिर कुछ और उस तरह हम फिर एक कन्वर्टर टाइप का लगाते हैं, है ना, और जो एनालॉग को यानी जो मैकेनिकल फॉर्म है उसको इलेक्ट्रिकल फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए, इस तरह का। उसके बाद यहाँ पर सिग्नल कंडीशनिंग, सिग्नल कंडीशनिंग क्या करती है, जो जो भी हमारा इसका सेंसर का या ट्रांसड्यूसर का जो भी आउटपुट आएगा, सपोज करो कुछ आउटपुट आया, ठीक है, तो आउटपुट जो आया वो बहुत ही उसमें माइनर चेंज है, है ना। आउटपुट आएगा इंक्रीज लिए तो temperature ऐसा तो नहीं कांस्टेंट रहेगा, इंक्रीज भी हो सकता है, डिक्रीज भी हो सकता है। तो उसको क्या करते हैं, सिग्नल कंडीशनिंग से बहुत सारे नॉइज़ के सिग्नल भी आते हैं या कुछ इस तरह का है, तो उन सबको क्या करता है यहाँ पर फिल्टर करने का काम भी करता है, साथ में उसको एम्पलीफाई भी करेगा, या ज़्यादा सिग्नल आ रहा है तो उसको एटेन्यूएट करेगा, है ना। तो कहने का मतलब है ए टू डी कन्वर्टर की लिमिट में लाएगा, ठीक है। तो सिग्नल कंडीशनिंग का काम है, जैसे कि हमारा हेयर कंडीशनिंग होता है ना, तो इस तरह का ही है। सिग्नल कंडीशनिंग में सिग्नल की कंडीशनिंग की जाती है। कंडीशनिंग करने का मतलब है कि उसको एम्पलीफाई, एटेन्यूएट या उसको फिल्टर करना हो, है ना, या उसको उसमें से नॉइस रिमूव करनी हो, इस तरह का कुछ भी। तो उसके बाद यहाँ से जो आउटपुट आएगा उसको बोलते हैं बैंड लिमिटेड सिग्नल, ठीक है। तो एक सर्टेन फ्रिक्वेंसी का सिग्नल उसको बैंड लिमिटेड बोल दिया है। तो फिल्टर वाले में यही है कि एक सर्टेन फ्रिक्वेंसी को अलाउ कर रहे हैं, बाकी को अलाउ नहीं कर रहे हैं। उसके बाद फिर वो A to D converter, A to D converter क्या करेगा, उसको डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट कर देगा। जो हमारा analog signal आया उसको डिजिटल में कन्वर्ट कर देगा। ये काम है ए टू डी कन्वर्टर का। उसके बाद वो Microprocessor को जाएगा, तो Microprocessor अब उसको डेटा को रिसीव करेगा और उसके अकॉर्डिंग जो भी उसकी प्रोग्रामिंग करी गई है कंट्रोल करने के लिए, है ना, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर वो आउटपुट जनरेट करेगा। तो Microprocessor जो आउटपुट देगा वो देगा डिजिटल फॉर्म में, ठीक है। तो उसको वापस अब वहाँ तक पहुँचाना है तो डिजिटल फॉर्म में, मोटर तो डिजिटल फॉर्म में नहीं समझता, है ना। तो जो हमारा इंडक्शन मोटर है या कुछ और इस तरह का है तो वो किस फॉर्म में समझेगा, उसको तो एनालॉग ही चाहिए। तो वो क्या करेगा, अब जो भी हम सिग्नल, जो भी Microprocessor का जो सिग्नल है डिजिटल, उसको वापस किस में कन्वर्ट करना है, analog signal में। तो डी टू यहाँ पर हाँ Digital to analog converter को देते हैं तो वो एनालॉग में कन्वर्ट कर देता है, तो स्टेयर केस सिग्नल बनाता है। स्टेयर केस सिग्नल क्या है, आ, जो यहाँ पर जो Microprocessor जो भी आउटपुट निकाल लेगा, ठीक है, तो आउटपुट निकालता है एक बाइनरी वर्ड की फॉर्म में, ठीक है। तो एक बाइनरी वर्ड आया, फिर उसके बाद कोई दूसरा आया, फिर उसके बाद कोई तीसरा आया, तो उसके अकॉर्डिंग जो voltage का लेवल है वो इंक्रीज या डिक्रीज होगा, तो वो इस तरह का बनेगा। तो इसको एक मैं यहाँ पर इस तरह दिखा देता हूँ। तो ओ मैं टेढ़ा बैठा हूँ, ठीक है जी, इस तरह का, इस तरह का है, इसको बोलते हैं स्टेयर केस। इस तरह का सिग्नल बनेगा। अब इसमें क्या है, अब इसको वापस हमें कन्वर्ट करना है किसमें, analog signal में। तो अब इस तरह का कोई सिग्नल आया है, ठीक है, अब ये एक साइन वेव निकाल लिया वैसे तो इसने, ठीक है, पर साथ में क्या है, इसमें और फ्रिक्वेंसी वाले सिग्नल है। तो यहाँ पर क्या है, स्मूथिंग फिल्टर लगा देते हैं। तो जहाँ पर ये जो फ्रिक्वेंसी है, ये वाली जो है, ठीक है, इसको ये रिमूव कर देता है, तो इस तरह का सिग्नल बन जाता है स्मूथिंग सिग्नल में। देखो ये बिल्कुल इसके सेंटर में जाएगी हर जगह, तो ये आपका साइनसोइडल सिग्नल वापस निकाल दिया और ये Analog signal हो गया। ये Analog signal किस में जाएगा, मोटर को, एक्चुएटर को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। तो हो सकता है वहाँ पर रिले हो, हो सकता है कुछ और भी हो, ठीक है ना, हो सकता है डायरेक्ट मोटर कंट्रोल कर रहे हो, छोटा सा प्लांट है तो, ठीक है जी। पर रिले वगैरह तो हो, होगी यार, मतलब Microprocessor काम करता है प-, प-, फाइव वोल्ट पे और ये काम करता है टू ट्वेंटी वोल्ट ए सी पे, ये D C five volt five zero five zero ये चलता रहता है, ठीक है ना। तो रिले तो होगी होगी ऑब्वियस, तो हम एक्चुअली हम क्या कर रहे हैं, रिले को ही कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है जी। तो अब एप्लीकेशन, अ, यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि Analog to Digital Converter है, Microprocessor को जो भी आप कुछ दे रहे हो, है ना, जो भी उसमें फीड करा रहे हो वो सब आप किसमें फॉर्म में दे रहे हो, Analog form में दे रहे हो, सॉरी Digital form में दे रहे हो। तो Analog form में जैसे कि अब हम temperature कंट्रोल करने के लिए हमारा है माइक्रोवेव ओवन, तो हम एक उसका temperature सेट करते हैं, ठीक है। ऐसे ही है इंडक्शन, अ, कुकर बोलेंगे, इंडक्शन क्या बोलते हैं उसको, अ, मैं चूल्हे की बात कर रहा हूँ, है ना। तो उसमें भी एक temperature सेट कर देते हैं, उसके जो है उसमें temperature सेट कर देते हैं, तो वो क्या करता है, वो अगर उस temperature से ज़्यादा इंक्रीज़ होता है तो वो क्या करता है, उसको कट कर देता है। फिर temperature उसका डाउन हुआ, फिर वो क्या करेगा, फिर ऑन कर देगा। तो इस तरह ऑन ऑफ ऑन ऑफ चलता रहता है कंटिन्यूस, ठीक है। तो वहाँ पर भी Analog to Digital Converter तो उधर नहीं है, उधर बस क्या है, एक मोटा मोटा सिस्टम है, एक थर्मिस्टर लगाया हुआ है उन्होंने, और थर्मिस्टर का ही सिग्नल के अकॉर्डिंग उससे वो कंट्रोल करता है, ठीक है। Microprocessor भी हो सकता है, हो सकता है एक छोटे से microcontroller से काम चल जाएगा, कॉम्प्लेक्स सर्किट नहीं बनेगा तो microcontroller से काम चल जाएगा, छोटा microcontroller लगा लेंगे एट जीरो फाइव वन जैसा, उससे काफ़ी काम हो जाएगा, ठीक है जी। ऐसे ही फिर Digital to analog converter. अब Microprocessor हमारा मोबाइल फ़ोन है, है ना, तो मोबाइल फ़ोन से आपको गाने सुनने हैं, गाने आपको Digital form में तो कुछ समझ में नहीं आएगा, है ना, तो उसको क्या करता है, उसको भी एनालॉग Analog form में कन्वर्ट करता है मोबाइल फ़ोन, ठीक है। ऐसे ही अगर हम sound अपनी इसमें रिकॉर्ड करना चाह रहे हैं तो हमारी sound जो है वो Analog quantity है, ठीक है, उसकी फॉर्म भी अलग है, इलेक्ट्रिकल फॉर्म में नहीं है, ठीक। तो फिर उसको क्या करेगा वो, उसको फिर, अ, डायफ्राम की हेल्प से उसको कन्वर्ट करेगा इलेक्ट्रिकल सिग्नल में और उसको डिजिटली सेव करेगा मेमोरी में, ठीक है। तो ऐसे ही, अ, मूवी हो गई, ऐसे ही फ़ोटो हो गए, ऐसे हमारी वीडियो, वॉइस वगैरह, ये सब जो है सब Digital form में सेव होती है। पर जब ये आउटपुट पे आती है तो कुछ भी sound निकल के आ रही है तो वो भी Analog form में कन्वर्ट हो गया आएगी, ठीक है। तो वहाँ पर आपको Digital to analog की ज़रूरत पड़ेगी, इस तरह का। और उसके बाद स्मूथिंग फिल्टर, और उसके बाद उसको दे देते हैं कहाँ पर, लाउड स्पीकर पे। तो यहाँ से लाउड स्पीकर, स्पीकर पे दे देते हैं, लाउड स्पीकर नहीं, स्पीकर पर ठीक है, ठीक है। तो स्पीकर पे दे देंगे और हमारी जो sound आ जाएगी, ठीक है जी। तो ठीक है, इसको ये रहने देते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट करेंगे Digital to analog converter और उसकी फिर बेसिक टेक्निक, और उसके बाद फिर R-2R, ये एक तो Weighted Resistor DAC है, Digital to analog converter है, एक R two R ladder DAC है, ठीक है, एक इन्वर्टेड वाला है, तो उसको फिर आगे डिस्कस करेंगे। चलो अब इसको यहीं रहने देते हैं। वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो अगर आपको ये पसंद आया हो तो, ठीक है। तो लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब जरूर करना चैनल। चलिए, थैंक यू।